दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि किस तरह से आप जो है IPPB Account में और आईपीपीबी का जो क्यूआर कोड है वो क्यूआर कोड को स्कैन करके किसी भी यूपीआई ऐप के द्वारा क्यूआर कोड को स्कैन करके और अमाउंट किस तरह से Tranafer कर सकते हो। मैं इस वीडियो में आपको जो है फ़ोनपे के द्वारा बताऊंगा, परंतु आप किसी भी यूपीआई ऐप को ओपन करके वहां पर जो आईपीपीबी का क्यूआर कोड है उसको स्कैन करके और अमाउंट को जो है ईजिली IPPB Account में ऐड कर सकते हो। तो IPPB Account में आईपीपीबी का क्यूआर कोड के द्वारा अमाउंट जो है Tranafer करने के लिए आपको क्या करना है कि जो इसको आईपीपीबी ऐप को ओपन करके सबसे पहले आपका जो इसका क्यूआर कोड है, क्यूआर कोड को डाउनलोड कर लेना है। मैंने इस पर ऑलरेडी एक वीडियो बना रखा है, तो मैं डिस्क्रिप्शन में वो वीडियो दे दूंगा, तो वहां से देख के आप पता कर सकते हो कि किस तरह से जो है हम आईपीपीबी ऐप का जो है क्यूआर कोड को जो है डाउनलोड करके और उसको आपको फ़ोन की गैलरी वगैरह में सेव करके रख लेना है। वहां से आप किसी भी यूपीआई ऐप को ओपन करना है। ओपन करने के बाद में उसको जो है जो क्यूआर कोड है उसको स्कैन करना है। जैसे ही आप स्कैन करोगे, स्कैन करके इजीली जो है अमाउंट भेज सकते हो। तो मैं इस वीडियो में फ़ोनपे के द्वारा बता देता हूँ। सबसे पहले फ़ोनपे ऐप को ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद में यहाँ पर आपको जहाँ पर मैंने एरो मार्क किया है, ये जो है फ़ोनपे का स्कैनर है, इसको आपको स्कैनर के ऊपर क्लिक करना। जैसे ही आप क्लिक करोगे देखो इस तरह से ऑप्शन आ जाएगा। अभी यहाँ पर ये जो है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद में यहाँ पर जो मेरा क्यूआर कोड है वो मैंने फ़ोन की जो है गैलरी में सेव कर रखा है, तो क्यूआर कोड के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही मैं क्यूआर कोड के ऊपर क्लिक करूंगा, क्लिक करते ही जो है क्यूआर कोड मेरा स्कैन हो जाएगा और जो क्यूआर कोड मेरा स्कैन हो जाएगा, स्कैन होते ही मेरा जो है नाम यहाँ पर शो कर देगा और जो इसकी यूपीआई आईडी है वो यूपीआई आईडी यहाँ पर शो कर देगा। अभी नीचे ऑप्शन आ गया इंटर अमाउंट का, तो यहाँ पर अभी आपको जितना अमाउंट इसमें जो है Tranafer करना है वो अमाउंट आपको फिलअप कर देना है। और अमाउंट फिलअप करने के बाद में नीचे ऑप्शन दिया हुआ है प्रोसीड, आपको जो है पेमेंट को प्रोसीड कर देना है। जैसे आप पेमेंट को प्रोसीड करोगे, जो आपकी इसकी जो है यूपीआई इसकी जो एम पिन आपने सेट कर रखा है, जिस भी अकाउंट से डेबिट करवाना चाहते हो अकाउंट के ऊपर क्लिक करना है, उसका एम पिन जो पिन आपको इंटर कर देना है। पिन इंटर करते ही देखो पेमेंट सक्सेसफुल। तो इस तरह से दोस्तों आप आसानी से जो है क्यूआर कोड को स्कैन करके किसी भी यूपीआई ऐप में क्यूआर कोड को स्कैन करके और इजीली अपना अमाउंट जो है आईपीपीबी ऐप में Tranafer कर सकते हो। आईपीपीबी ऐप के द्वारा आप पोस्ट ऑफिस की बहुत सारी सेविंग स्कीम में जो है पैसे Tranafer कर सकते हो, यानी घर बैठे ही पोस्ट ऑफिस की सेविंग स्कीम में पैसे Tranafer कर सकते हो अपना। और भी इसमें कई फैसिलिटी प्रोवाइड है, जैसे गैस का रिचार्ज, फ़ोन रिचार्ज, ये भी कर सकते हो। फिर भी आपको इसके रिगार्डिंग कोई भी क्यूरी हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखे, जितना हो सकेगा पूरी हेल्प करूंगा। धन्यवाद।